Hello Aquarius, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखने वाले हैं कि आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं, क्या कहना चाह रहे हैं, इस रिश्ते के बारे में क्या सोच रहे हैं, ठीक है। और अगर आपको Personal Reading चाहिए तो आप Personal Reading ले सकते हैं। मेरी स्क्रीन पे आपको मेरा Instagram, WhatsApp दोनों दिखाई दे रहा होगा, शो हो रहा होगा, आप वहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप नवरात्रि की Remedies भी ले सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं यहाँ पर। हो सके तो नवरात्रि से पहले ले लीजिए, क्योंकि ये नवरात्रि के दिनों में ही करनी होगी आपको, चाहे कोई भी रीज़न हो, किसी भी पर्पज़ से आप चाहो तो ले सकते हो। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड। आइए देख लेते हैं। Gossip, self love, unfinished business, ठीक है। कुछ अभी भी ऐसा लग रहा है इस पर्सन को कि आप दोनों के बीच में अभी भी कुछ ऐसा बाकी है, तो ये पर्सन आपको याद करते हैं। मन में अभी भी बहुत सारे सवाल आते हैं कि हम दोनों के बीच में जो हुआ ऐसा क्यों हुआ, और ये पर्सन खुद पे वर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, सेल्फ लव कर रहे हैं। अगर इनके दोस्त हैं और आप इनके दोस्त भी आपके बारे में जानते हैं तो ये उनसे हमेशा आपके बारे में डिस्कस करते रहते हैं। और यहाँ पे ये भी इनको ऐसा लगता है, ये पर्सन की ये भी प्रॉब्लम है कि आपको खुल के अगर इ-, इस पर्सन ने लोगों के सामने एक्सेप्ट नहीं किया है, ठीक है, या आप दोनों के रिश्ते को ऑफिशियल नहीं किया है, तो इनको डर लगता है कि लोग आप दोनों के रिश्ते के बारे में क्या वो सोचेंगे, ठीक है। इस वजह से भी शायद इन्होंने अपना हंड्रेड परसेंट इस, इस रिश्ते में नहीं दिया है, या ये पर्सन अपने बारे में थोड़ा सा ज़्यादा इसमें सोच कर थोड़ा सेल्फिश हुआ है, जिसकी वजह से भी यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि इसने आपके प्यार को थोड़ा नज़रअंदाज करा है और आप दोनों के बीच में इश्यूज़ हुआ है। पर स्टिल ये पर्सन आपके बारे में सोचता है, इसकी पर्सनालिटी वैसी नहीं है ना, ये, ये खुलेआम सबके सामने आपको एक्सेप्ट करे, आपका हाथ पकड़े, ऑफिशियली बताए सबको कि, अ, हम दोनों रिलेशनशिप में, हम दोनों डील कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। और आप दोनों के बीच में जो भी हुआ है ना, जिस वजह से भी सेपरेशन आया है या नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन गया है, ये पर्सन उस, उसके, उसके रिगार्डिंग तो कुछ नहीं कर सकते, बट ये सोचते ज़रूर है कि हम दोनों दूर हो गए हैं, हम दोनों के बीच में रिश्ता पहले अच्छा हुआ करता था, ये अचानक से क्या हो गया। और ये खुद से प्यार भी कर रहे हैं, अभी खुद का ध्यान रख रहे हैं, खुद को हील करने की कोशिश करें कि उसमें से बाहर निकले, क्योंकि ये हो सकता है इमोशनल हो पर एक्सप्रेसिव ना हो, जिसकी वजह से वो चीज़ों को फील तो कर रहे हैं लेकिन वो इस चीज़ को एक्सप्रेस नहीं कर पाते, ठीक है। और हो सकता है ना एक्सप्रेस करने की वजह से आपको ऐसा फील होता है कि भाई ये पर्सन तो प्यार ही नहीं करता, पर ऐसा नहीं है, करता है, पर उसे एक्सप्रेस करना नहीं आता Aquarius. आइए देख लेते हैं यहाँ पर।
Pain and growth, ये पर्सन बहुत पेन से गुजर रहा है, यहाँ पर साफ साफ दिखाई दे रहा है और इसको ये भी रियलाइज़ हो रहा है कि इसकी गलतियाँ क्या है, ठीक है। और ये उस डार्कनेस की, डार्कनेस से जो भी इसके लाइफ में और आप दोनों के बीच में चीज़ें हुई हैं जो कि डिस्टर्बिंग हुई है, ठीक है। थोड़ी सी भी कॉन्फ्लिक्ट हो जाती है ना कपल्स के बीच में तो दोनों अफेक्टेड होते हैं, क्योंकि दोनों यही चाहते हैं कि ऐसा कुछ हो, दोनों ही डिस्टर्ब हो जाते हैं। और जब, जब सेपरेशन जैसी चीज़ें आ जाती है तो फिर तो दोनों के लिए ही बर्दाश्त करना मुश्किल होता है। तो कहीं ना कहीं अब ये जो डार्कनेस वाला पीरियड है ना, ये इसके उससे लाइट की तरफ जा रहे हैं, ये खुद को हील करने की कोशिश कर रहे हैं, इसमें से बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं। एंड येस, इन्होंने पेन देखा है, ठीक है, और ये पेन इनके अंदर एक बहुत बड़ा लेसन या ग्रोथ की तरह काम कर रहा है। अगर इनसे गलती भी हुई तो इसके भी रियलाइजेशन इनको हो रही है, इन्होंने इनसे क्या गलती हुई है उस चीज़ को भी देखने की कोशिश करें। अगर आप में से कुछ लोग का क्वेश्चन ये है कि मैम इस पर्सन को रियलाइजेशन हुआ है, हाँ इस पर्सन को रियलाइजेशन हो रहा है, इसको ये समझ में आ रहा है कि, कि इससे क्या गलती हुई है, ठीक है। आइए देख लेते हैं यहाँ पर और क्या कार्ड है। Universe please guide by, sorry Aquarius, आइए देख लेते हैं, आइए देखते हैं। Okay, knight of cups, the fool, okay. आप में से कुछ लोग के पार्टनर मुझे दिखाई दे रहा है या तो आपके साथ ही न्यू बिगनिंग करने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है, या फिर मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन चाहेंगे कि मैं न्यू बिगनिंग करूँ किसी न्यू पर्सन के साथ। बहुत अच्छा चांसेस है ये पर्सन न्यू बिगनिंग करना चाहेंगे बट किसी और के साथ, ठीक है। आपके साथ अभी भी इनका ऐसा है कि कुछ चीज़ें हमारी ख़त्म नहीं हुई हैं हमारे बीच, बट स्टिल ये चाहते हैं कि मैं मूव ऑन करूँ, मैं आगे बढ़ूँ इन चीज़ों से, ठीक है। वो खुद को हील करके खुद को आगे बढ़ा बढ़ना चाहते हैं। और मैं देख पा रही हूँ कि शायद अ, कुछ इमेच्योरिटीज़ इनके तरफ से भी दिखी है इस रिश्ते में, जिसकी वजह से इस तरह की चीज़ें हुई हैं और ये इस चीज़ को समझ रहे हैं, ठीक है। इनकी गलतियाँ ये समझ रहे हैं। अगर किसी और के किसी और के लिए अ, इन्होंने आपको छोड़ा है तो यहाँ पे ये भी दिखाई देंगे कि इन्होंने दिल की सुनी, इनको ऐसा लगा कि शायद हम, हम दोनों के बीच वो स्पार्क नहीं है, किसी और के साथ इन्होंने वो स्पार्क फील किया है, तो जिसकी वजह से भी वो इस रिश्ते में आगे बढ़ने के बारे में सोचा है। अगर ये किसी और के वजह से आपको छोड़ा है तो उन्होंने ये अपने दिल की सुनी है, ठीक है, और उनको लगा कि मैं किसी और के साथ वो स्पार्क, वो चीज़ फील कर रहा हूँ, कनेक्शन फील कर रही हूँ, इसलिए उन्होंने आगे बढ़ना ज़्यादा ज़रूरी समझा। इससे फ़र्क नहीं पड़ता ये मेल है फीमेल है, ठीक है, पर ये जो भी है उनको किसी और से अट्रैक्शन हुआ, उनको ऐसा लगा कि कोई और है जो मुझे समझ रहा है इस रिश्ते में, तो मुझे उनके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहिए। तो Aquarius जहाँ तक मैं ये देख पा रही हूँ उनका वापस लौट के आना का चांसेस बहुत ही रेयर है, बहुत ही कम है, जो कि एक जनरल रीडिंग है।
तो मैं कहूँगी मुश्किल है इनके वापस आने के चांसेस फाइव परसेंट या टेन परसेंट है, कह सकते हैं, उससे ज़्यादा मुझे नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। आइए देख लेते हैं और क्या मैसेज है इस पर्सन को लेकर। पर कुछ स्टिल अभी आप दोनों के बीच में ऐसा है कि हाँ अनफिनिश्ड है, पर इस पर्सन ने प्लान अभी तो यही किया है, जो कि अभी करंट एनर्जीज़ की बात कर रहे हैं तो यही सोचा है कि मुझे आगे बढ़ना है, ठीक है, न्यू रिलेशनशिप में जाएंगे, अपने आप को हील करेंगे, आगे बढ़ेंगे। हो सकता है किसी और से बा, बात करते हो, उनसे बात करना इनको अच्छा लग रहा हो, इस तरह की चीज़ें भी हो सकती हैं आप, ठीक है। आइए देखते हैं, universe please guide. Nine of cups, eight of wands, ace of wands, strength, two of wands, seven of cups and the death. देखिए ये चेंज करना चाहते हैं, ये चेंजेस लाना चाहते हैं और यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ ये एक नहीं कई लोगों से बात कर रहे हैं, अपने ऑप्शंस ओपन रख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो सकता है अभी कोई सीरियस रिलेशनशिप में ना जाना चाहें, कुछ लोगों के पार्टनर कभी कोई सीरियस रिलेशनशिप में ना जाना चाहे, फ्लर्ट करना ठीक है, बातें करना किसी से ठीक है, पर कोई सीरियस रिलेशनशिप नहीं। और ये जो चीज़ इनके साथ हुई ना, ये इन्होंने काफ़ी बदल के रख दी है। अगर इनमें पेशेंस की कमी थी ना, इस पर्सन में पेशेंस भी बहुत आ गया है और ये बहुत धीरे धीरे किसी आगे बढ़ेगा लव के मामले में और किसी रिलेशनशिप में इतनी आसानी से नहीं आएगा। फ़िलहाल इसने अपने लाइफ में न्यू बिगनिंग करना शुरू कर दिया है और यहाँ पे सेल्फ लव, सेल्फ वर्क करना भी शुरू कर दिया है, एक नई लाइफ की बिगनिंग कर दी है, ठीक है। खुद के ऊपर काम करना, खुद को प्रायोरिटी देने के बारे में भी सोच लिया है, ठीक है। ये इस पर्सन ने तो शायद कुछ ट्रैवल्स के भी प्लान्स यहाँ पे बनाने हुए दिखाई दे रहे हैं कि इससे अच्छा कि छोड़ के चले जाना, अपनी लाइफ की न्यू बिगनिंग करना, कैसे कर सकते हैं उन चीज़ों के बारे में सोचना, ठीक है। हो सकता है आपके आपको इनके इनसे रिलेटेड कोई बहुत जल्दी कोई न्यूज़ मिले कि इन्होंने कुछ चेंजेस लाए हैं, अपने कपड़े पहनने के ढंग में चेंजेस लाए हैं या कहीं चले गए हैं, ठीक है, कहीं और चले गए हैं या फिर किसी भी तरह का आपको यहाँ पे पता चल सकता है कि इन्होंने इनकी लाइफ में कोई तो चेंज आया, वो चेंज के बारे में आपको पता चलेगा कि हाँ, या आप नोटिस करने लग जाओगे कि हाँ इस इस इंसान ये इंसान बदल गया है, इसके अंदर चेंज आ गया है, वो चेंज आप नोटिस कर पाओगे, इतना बड़ा चेंज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये पर्सन मैं देख पा रही हूँ कि अब खुद को हील करके वापस से मैदान में आते हुए दिखाई दे रहा है, वो करेज को बटोरते हुए कि ठीक है वापस अब आप मुझे आगे बढ़ना है, न्यू लाइफ में जाना है, उन चीज़ों की तरफ आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप में से कुछ लोग एक पार्टनर लोगों को जानने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अब वो कहते नहीं है कि तुरंत कोई फ़ैसला नहीं लेंगे कि हाँ इसी के साथ मुझे रिलेशनशिप में जाना है, नहीं। अब वो परखेंगे, जानेंगे, समझेंगे, बात करेंगे, उसके बाद ये डिसाइड करेंगे कि मुझे कौन सा पार्टनर चाहिए, किसके साथ रिलेशनशिप में जाना है या नहीं, ठीक है। ये खुद को सिंगल रह के हील करने की कोशिश करें, बट हाँ फ्लर्ट करना, लोगों से बात करना, ऑप्शंस ओपन करना, ठीक है। और चाहेंगे कि और भी लोग मुझे अप्रोच करें, तो अपने आप को उस तरीके से बनाना। अगर आप इनको रिजेक्ट करके गए हो, ठीक है, तो ये खुद को और अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे कि अगली बार इनको कोई रिजेक्ट ना करे, ठीक है। और इन्होंने आपको रिजेक्ट किया तो ये चाहते हैं कि मुझे अब और भी ज़्यादा डिज़र्विंग पार्टनर मिले, जिसकी वजह से ये अपने लाइफ में कुछ ज़्यादा चेंजेस लेकर आ रहे हैं। बट जो भी आप दोनों के बीच में हुआ तो शायद ये चीज़ें इनकी घर कर गई अंदर, इतनी आसानी से ये चीज़ें वो भूले नहीं है ना भूल पाएंगे, ठीक है। ये भी एक चीज़ मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये थी आपकी रीडिंग यहाँ पे Aquarius. अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.